Hi everyone, this is Shweta Chaudhary and welcome back to my ICL CLASSES. कैसे हो आप सब? I know हम बहुत दिन बाद मिल रहे हैं, लेकिन अब हम अब हम रेगुलर मिला करेंगे, ठीक है, डेली एक न्यू वीडियो के साथ। तो चलिए आज हम फर्स्ट पोम स्टार्ट करेंगे, किसकी? रेन ड्रॉप की। अब ये हमारी न्यू बुक है, तो इसका पहला चैप्टर हम फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। That name is clap clap clap. What is clap? It means ताली बजाना। जब हम ताली बजाते हैं, ताली बजाने को क्या कहते हैं हम? Clap clap clap. तीन बार नहीं, सिर्फ एक ही बार क्लैप। डन। तो अब यहाँ पर हमें ये जो पोम है ये रिपीट करनी है, और रिपीट करने के बाद जो है यहाँ पर नीचे लिखा है read out the poem matching action with words, make the children repeat the poem after you with suitable action. तो यहाँ पर हमें साफ साफ शब्दों में बुक में कह दिया है कि पहले मुझे, यानी कि जो आपकी टीचर है जो आपको पढ़ा रही है, उसको ये पोम रीड करनी है। आफ्टर that आपको ये रिपीट करनी है, ठीक है। तो ये आपको रिपीट करने के लिए क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये जो पोम है ये आपको याद होनी चाहिए, ठीक है, और आपके काम आएगी ये। तो स्टार्ट करते हैं। Clap clap clap, tap tap tap, hop hop hop, stop stop stop, jump jump jump, run run run, clap clap clap, stop stop stop. यहाँ पर हमारी ये पोम जो है ये फिनिश हो गई है, और अब हम दोबारा से क्या करेंगे, रिपीट करेंगे। Now start. Clap clap clap, tap tap tap, hop hop hop, stop stop stop, jump jump jump, run run run, clap clap clap, stop stop stop. यहाँ पर अब इसके बाद हम देखेंगे इसकी मीनिंग्स। जो हमने ये पांच छह वर्ड्स पढ़े हैं न्यू, इनकी मीनिंग क्या होती है, इनका मतलब क्या होता है। फर्स्ट हमने पढ़ा था clap. This is clap. Clap का मतलब होता है ताली बजाना, जैसे कि ये जो लड़की है ये बजा रही है, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ये जो लड़की है ये क्या बजा रही है, ये क्लैपिंग कर रही है। दूसरा है हमारा टैप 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 टैप। यहाँ पर टैप का मतलब क्या होता है? टैप का मतलब होता है थपथपाना। जब भी हम कुछ चीज थपथपाते हैं ना, उसका मतलब होता है टैप। थर्ड है hop hop hop. The third word is hop and the meaning is उछलना या ना, ठीक है। जैसे कि आपको इस पिक्चर में ये जो फ्रॉग है वो दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। हमारा फोर्थ वर्ड आता है stop stop stop. Stop means होता है हमारा रुकना। जब भी हमें किसी चीज को रोकना होता है हम क्या कहते हैं? स्टॉप, तो वो चीज रुक जाती है, ठीक है। आगे है jump jump jump. What is jump? Jump माने होता है कूदना। जैसे कि ये जो लड़का है ये क्या कर रहा है? कूद रहा है। रन रन रन। रन का मतलब होता है भागना, जो ये लड़की कर रही है। देखो, जब भी हमें कोई प्रॉब्लम होती है तो हम क्या करते हैं? जल्दी जल्दी भागते हैं ना, ऐसे ही रन का मतलब क्या होता है? भागना। Clap clap clap, अगेन ताली बजाना। स्टॉप स्टॉप स्टॉप, रुकना। तो यहाँ पर हमारी ये जो पोम है ये फिनिश हो गई है। क्लैप माने की ताली, टैप मतलब कि थपथपाना, हॉप मतलब कि उछलना और स्टॉप मतलब कि रुकना। जंप मतलब कि कूदना, रन मतलब कि भागना, अगेन क्लैप एंड स्टॉप ताली बजाना और रोकना। तो this is your poem. I hope आपको ये अच्छी लगी होगी। रिपीट करना ताकि आपको ये लर्न रहे, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना अगर न्यू हो, लाइक करना, शेयर करना। Thanks for watching my video. Thank you so much. Bye bye, take care.